बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब ठीक होंगे और लास्ट लेक्चर जो है वो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आ चुका होगा। हम लोग जो है वो आज का स्टडी कर रहे हैं problem solving, और इस हवाले से हमारा जो है ये सेकंड लेक्चर है। इस लेक्चर के अंदर हम आ, कुछ क्वेश्चन जो हैं उन्हें स्टडी करेंगे, उनके बारे में जानेंगे। और बच्चों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो किसी किस्म की भी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा define prototype. This technique draws a pictorial representation of a solution. हम सोल्यूशन को जो है उसका तस्वीरी इजहार करते हैं। हम उस सोल्यूशन को किसी तस्वीर की शक्ल में पेश करते हैं, उसको ड्रॉ करते हैं, उसको बनाते हैं। But it may help to a designer, कहते हो सकता है ये डिज़ाइनर की मदद करे टू अंडरस्टैंड, ये समझने में important components of the solution. Solution के जो अहम कंपोनेंट्स हैं, जो अहम हिस्से हैं, ये उसमें डिज़ाइनर की मदद करेगा। क्या चीज़ उसकी मदद करेगी? जो हम पिक्चर बनाएंगे किसी भी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, defining candid solution. The word candid refers to something spontaneous and unplanned. Candid solution से मुराद बच्चों ऐसा सोल्यूशन है जो हम जो पहले से डिफाइन नहीं है, अचानक से आपके दिमाग में कोई ख्याल आता है कि हम इस चीज़ को ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। It is not necessary the candid solution is the actual solution of a problem. हम इसमें ये कभी नहीं कह सकते कि कैंडिड सोल्यूशन जो है वो आपकी प्रॉब्लम का कोई बेस्ट सोल्यूशन होगा, ठीक है। लेकिन ये मेथड है जिसको हम यूज़ करके, जिसको हम इस्तेमाल करके जो है वो किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how we can select the best solution. हम बेस्ट सोल्यूशन जो है उसे कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं। Sometimes we find more than one solutions of a problem and select the best one amongst them.
कई दफ़ा ऐसे होता है कि हमारे पास एक ही प्रॉब्लम के एक से ज़्यादा सलूशन हो सकते हैं। हम फिर क्या करते हैं, उनमें से जो बेस्ट सलूशन है उसको निकाल लेते हैं। देखें, जैसे आपने जो है वो लाहौर जाना है, ठीक है, तो आप उसके लिए देख सकते हैं कि बेस्ट पॉसिबल सलूशन जो है वो कौन से हो सकते हैं। या आप अपने घर से जो है वो स्कूल जाना चाहते हैं तो स्कूल जाने के लिए रास्ते में आप, आपके पास जो है वो मुख्तलिफ़ रास्ते होंगे जहाँ से आप जो है वो स्कूल पहुँच सकते हैं। तो आप उनमें से उस रास्ते का इंतखाब करेंगे जो कि आसान होगा, जहाँ जो है वो आप जल्दी पहुँच जाएंगे, ठीक है, तो आप उस रास्ते का जो है वो उसको सिलेक्ट कर लेंगे। इसी तरह से हम उस सलूशन को सिलेक्ट करेंगे जो कि सबसे अच्छा सलूशन होगा। एग्जाम्पल है इसकी। For example, assume that names of all the students in your school are available on website and you are asked to search a particular name. अब देखें, आपके स्कूल की एक website है, उस पे आपके स्कूल के तमाम स्टूडेंट मौजूद हैं, तो आपसे कहा जाता है कि आप जो है इसमें से कोई पर्टिकुलर, कोई ख़ास स्टूडेंट का नाम जो है वो सर्च करें। You can solve this search problem with of the following methods. तो हम क्या करेंगे इसके लिए, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम जो है वो मुख्तलिफ मेथड यूज़ करेंगे। कौन सा मेथड यूज़ करेंगे? Look at each name on the website one by one. हम website के ऊपर हर एक नाम को वन बाय वन देखेंगे until the name is found on the list is over. आप क्या कर, पहला तरीका क्या अख्तियार करेंगे, आपके पास आपके स्कूल के जो हैं वो वन थाउजेंड स्टूडेंट हैं, आप हर एक बच्चे का नाम देखेंगे और अगर आपको नाम मिल जाता है तो आपका काम ख़त्म हो जाएगा। नेक्स्ट है take print outs and search the required name. पहला जो काम किया वो हमने computer के ऊपर किया है। नेक्स्ट जो है हम उस पूरी लिस्ट का एक प्रिंट आउट निकाल लें और वहाँ से जो है उसका सलूशन जो है उसको, जो भी बच्चे का नाम है उसको हम वहाँ से जो है वो सर्च कर लेंगे।
नेक्स्ट है copy name put them in Excel उसका नाम कॉपी करें और उसे एक्सेल के अंदर पुट करें एक्सेल की शीट में। सॉर्ट देयर अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर और उसको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अंदर अरेंज करें। Searching in a sorted list is comparatively easy. अब देखिए आपके पास अल्फ़ाबेटिकली आ जाएगा, मतलब A B C D Z तक आ जाएगा। अगर उसका नाम एस से बनता है या एक्स से बनता है, ठीक है, या ए से बनता है, तो आप क्या करेंगे, आप उसको अल्फ़ाबेटिकली सर्च कर लेंगे। आप सिर्फ जो रिक्वायर्ड चीज़ होगी जहाँ जहाँ पे मतलब जैसे ए से है तो आप सिर्फ ए वाली चीज़ को सर्च करेंगे। नेक्स्ट है just press control plus F. आपने एक्सेल में उसको ओपन किया हुआ है, किसी ब्राउज़र में उसको ओपन किया हुआ है, आप just control plus F press करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, when the list is available in the web browser, लेकिन आपने कंट्रोल प्लस एफ को तब प्रेस करना है जब आपके पास लिस्ट जो है वो वेब ब्राउज़र के अंदर मौजूद होगी। You can type the name to search automatically, ठीक है। उसके बाद आप उसका नाम लिख दें तो वो ऑटोमेटिकली सर्च हो जाएगा जो भी आप सर्च करना चाह रहे हैं। So in the end which use best solution on the base of less number of steps. In the end देखिए आपके पास डिफरेंट आपको मेथड यहाँ पे बताए गए हैं कि आप किस किस तरह से नेम को सर्च कर सकते हैं। तो इसमें जस्ट सिंपली क्या होगा, आप उस सोल्यूशन को सेलेक्ट करेंगे जिसमें नंबर ऑफ स्टेप्स कम होंगे। तो आपकी एक असाइनमेंट भी हो गई है कि आपने इन सब में से बताना है कि नंबर ऑफ स्टेप्स किसमें कम थे और कौन सा सोल्यूशन जो है वो हमारा बेस्ट सोल्यूशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है define flowchart. A flow chart is a graphical presentation of the steps to solve a problem. एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ग्राफिकल जो उसकी रिप्रेजेंटेशन होगी वो आपकी कहलाएगी flow chart. We use symbols for each step and these symbols are connected with the help of arrows to show the follow of processing, flow of processing. ठीक है, अब होगा क्या इसमें, इसमें हम डिफरेंट सिंबल्स यूज करेंगे, डिफरेंट स्टेप्स यूज करेंगे, ठीक है, जो कि एरो की मदद से एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होंगे और वो उसकी, उसका जो फ्लो होगा प्रोसेसिंग का वो उसको जाहिर कर रहे होंगे।
Define importance of flow charts in problem solving. इस क्वेश्चन के अंदर हम flowchart की इंपॉर्टेंस देखेंगे। Flow chart can be used to plan a solution. If a flowchart is already there, we can quickly understand the way a problem is solved. अगर आपके पास flowchart मौजूद हो तो आप जो है वो प्रॉब्लम को इजीली जो है वो अंडरस्टैंड कर सकेंगे। It is more effective to visualize a solution graphically than a text. देखिए, अगर आपके पास कोई पिक्चर हो तो आप उसको इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कोई ड्रामा है या कोई भी पिक्चर जो है जिसको हम देखते हैं तो वो काफ़ी देर तक हमें याद रहती है और उसको समझना भी हमारे लिए आसान होता है। A graphical representation also makes it effective to verify whether solution is correct or not. अब देखिए, एक पिक्चर है, उसको देख के आसानी के साथ आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि आपका सोल्यूशन जो है वो करेक्ट है या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है determining requirements for a flow chart. Flow chart के लिए हमारी कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट्स होंगी? In a flow chart we use input, output, decision making and processing. Inputs. Input means taking data from the user. It is important to know how many and what type of inputs are required. कि आपको किस तरह की इनपुट्स जो हैं वो रिक्वायर्ड हैं। इनपुट हर वो डाटा, कोई भी डाटा जो हम दे रहे होते हैं, ठीक है, जो हम computer को देते हैं, वो क्या कहलाता है आपका इनपुट। flowchart में जो डाटा आप दे रहे होंगे वो आपका इनपुट कहलाएगा। Processing. A flowchart also contains processing steps are, are used for performing calculations and storing the result of calculations. This may include increasing, decreasing a value, adding, multiplying, dividing, etc. ठीक है, अब देखिए जैसे क्लास में कुछ स्टूडेंट मौजूद हैं और मैं उनको कोई दो नंबर देती हूँ, मैं कहती हूँ जी इन दो नंबर को ऐड कर दें, जैसे कि वन प्लस वन, ठीक है। अब वो क्या करेंगे, वो प्रोसेसिंग परफॉर्म करेंगे, वो देखेंगे जी वन और वन को ऐड करेंगे तो क्या होगा। वो इसके लिए अपना दिमाग भी यूज़ कर सकते हैं, उसके लिए अपनी नोटबुक यूज़ कर सकते हैं। वो क्या हो रही, वो जो उनके दिमाग में एक चीज़ चल रही है उसको प्रोसेसिंग बोलते हैं।
ठीक है, जब आप flowchart को कोई डाटा देते हैं उसके बाद उसके ऊपर कोई कोई काम, कोई अमल परफॉर्म होता है, जिसके बाद हमारे पास कोई आंसर आता है। नेक्स्ट है decision making. To determine it is true और false and taking appropriate steps accordingly is called decision making. Decision making का मतलब है आप कोई फैसला करते हैं किसी चीज़ की बुनियाद पे, आप कहते हैं जी ये ठीक है या ये गलत है। ठीक है, तो आप किसी कोई काम है, जैसे मैं ये बात कहती हूँ जी आज जो है वो बारिश होगी, तो आप क्या करेंगे? आप मौसम को देखेंगे, आप देखेंगे अगर जो अगर तो बादल बने हुए तो बारिश होगी, अदरवाइज बारिश नहीं होगी। तो ये इस चीज़ को हम क्या कहेंगे? डिसीजन मेकिंग। उसके बाद हमें उसका प्रॉपर आंसर मिल जाएगा। आउटपुट्स, अब देखिए outputs are use to display information, आपकी इंफॉर्मेशन, आपका आंसर आपके पास आ जाएगा। And I usually this information provide the processed result, और इस इंफॉर्मेशन के अंदर आपको आपका प्रोसेस्ड रिजल्ट मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है define flow chart symbols. Flow chart symbols जो हैं वो आपके पास डिफरेंट, देखिए मैंने आपको कहा था flowchart क्या होती है, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है किसी भी चीज़ की, किसी चीज़ का तस्वीरी इजहार है। ठीक है, तो सिंबल्स में क्या होगा, अब देखिए पहला सिंबल है आपके पास flowchart का, तो उसका नाम है स्टार्ट और एंड। स्टार्ट और एंड के लिए आप इस सिंबल को यूज करेंगे। इस सिंबल का नाम क्या है, उसकी फंक्शनैलिटी क्या है। An oval representation of start और एंड पॉइंट, ये आपके स्टार्ट और एंड पॉइंट को शो करता है। एरोज, एरो सिंबल क्या होगा, a line is a connector that shows relationship between the representative shapes. किसी भी शेप के साथ उसका किसी चीज का रिलेशनशिप शो करना, उसके लिए हम एरो सिंबल यूज करेंगे। उसके बाद है जी इनपुट और आउटपुट। इनपुट और आउटपुट के लिए हम यूज करेंगे जो सिंबल, उसका नाम है पैरेललोग्राम। ठीक है, प्रोसेस सिंबल के लिए हम यूज करेंगे रेक्टेंगल। रेक्टेंगल हम किसके लिए यूज करेंगे? प्रोसेस सिंबल के लिए। नेक्स्ट है हमारा डिसीजन। डायमंड सिंबल जो है वो आप डिसीजन के लिए यूज करेंगे। अब देखिए लास्ट में आप पढ़ चुके हैं कि स्टार्ट और एंड जो है वो आप किस लिए यूज कर रहे हैं। आपका प्रोग्राम का कोई स्टार्टिंग पॉइंट होगा और कोई एंडिंग पॉइंट होगा। उसके बाद जो है एरोज, ठीक है, आपने आपस में जो है उनका रिलेशनशिप शो करना है सिंबल्स का, तो उसके लिए आप एरो यूज कर लेंगे। इनपुट आउटपुट के लिए आप पैरेललोग्राम यूज कर लेंगे। प्रोसेस के लिए आप रेक्टेंगल सिंबल यूज कर लेंगे और डिसीजन के लिए आप डायमंड सिंबल यूज करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है define algorithm. An algorithm is a step by step procedure to solve a problem. It is easily understand. इसको समझना जो है वो बहुत आसान है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है, ठीक है। जैसे आप लोग कोई कुकिंग चैनल देखते होंगे तो वहाँ पे जो है वो आपको पहले रेसिपी बताई जाती है, आपको ये कहा जाता है जी पहले आप कौन सा काम करेंगे, उसके बाद कौन सा होगा, थर्ड पे कौन सा होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें किसको शो करती हैं, algorithm को शो करती हैं। इसके हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए पीछे भी हमने पढ़ा सबसे पहले स्टार्ट, हम यहाँ पे एक algorithm ले रहे हैं कि हम चाय जो है वो कैसे बनाएंगे। ये भी तो एक algorithm है ना, जो आप खाना बनाते हैं घर में वो भी तो एक algorithm के थ्रू ही बन रहा होता है। आप स्टेप बाय स्टेप चल रहे होते हैं, ऐसा तो नहीं होता कि सबसे पहले खाना पक के जो है वो आ गया, उसके बाद आप सब्ज़ी बनाएंगे या उसके बाद आप जो है उसमें मसाला जात जो भी आपने डालने वो बाद में डालेंगे, तो ऐसा नहीं है, आप स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। टेक अ केटल, एक केटल लें, पोर वाटर इनटू इट, आप उसके अंदर क्या करते हैं, पानी डालते हैं। सबको तकरीबन चाय बनानी तो आती ही है। Put the kettle on fire, आप उसको आग पे रख देंगे जी। उसके बाद उसके अंदर आप जो है वो पत्ती डाल लेंगे, उसके अंदर शुगर और मिल्क जो है वो उसको मिक्स कर लेंगे और फिर जो है उसको पकने का जो है वो आप इंतज़ार करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, आग से उसको उतार लेंगे और सर्व कर देंगे, बस इतनी सी बात है, ठीक है। आप ये समझ लें कि जब आप चाय बनाते हैं तो आप उसके अंदर एक algorithm को फॉलो कर रहे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है define role of algorithm problem solving. An algorithm is very important in problem solving. It provides step by step procedure to solve a problem. It is description of solution. Solution की आप देखें, जब आप कोई भी कुकिंग चैनल देखते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं कि आप इस, इसमें जो है वो, अ, कैसे कैसे काम करेंगे, कैसे कैसे कौन सी चीज़ पहले डालेंगे और कौन सी चीज़ बाद में डालेंगे। Mostly programmer first write algorithms and then translate it into code. पहले वो algorithm लिख लेते हैं और उसके बाद उसको कोड में कन्वर्ट करते हैं। Define formulation of an algorithm. There are different keywords are used to write an algorithm. Start, it is the starting point of an algorithm. Input, it is used to get input from a user and store it in computer memory. Set, it is used to give name to data in computer memory.
नेक्स्ट स्टेप है if else. It is use to check the condition. इसमें आप क्या कर सकते हैं, इसमें आप कंडीशंस को चेक कर सकते हैं। Go to, it is use to transfer control to a certain step of an algorithm. अब देखें, अ, मैं जो है वो थर्ड लाइन पे हूँ और मैंने फर्स्ट लाइन पे वापस जाना है, तो उसके लिए मैं गो टू जो है इसको यूज़ करूँगी। नेक्स्ट है output. It is use to display values. Values को डिस्प्ले करवाने के लिए आप आउटपुट को यूज़ करेंगे। Stop, it is, it is the termination point of an algorithm. जब आप अपने algorithm को स्टॉप करना चाहते हैं तो आप उसके लिए स्टॉप जो है वो उसको यूज़ करेंगे। जब आप ये चाहते हैं कि बस algorithm जो है वो अब ख़त्म हो चुका है तो अब उसके लिए आप स्टॉप यूज़ करेंगे। बच्चों उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का लेक्चर जो है वो, अ, समझ आ चुका होगा। आपने, अ, जो है वो ये सारा लेक्चर जो है उसको आपने लिखना भी है और उसको अच्छे तरीके से याद भी करना है, ठीक है। और, अ, नेक्स्ट वीडियो के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।